हमारे कई सारे व्यूअर हैं जो Mutual fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं। कई नए ऐसे लोग हैं इंडिया में, इंडिया में काफ़ी लोग हैं जो Mutual fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं, लेकिन अभी तक वो ये चीज़ समझ नहीं पाए कि Mutual fund होता क्या है। तो आज हम इसी सवालों का जवाब लेकर आ गया हूं कि Mutual fund क्या होता है। डिटेल में आज आपको मैं बताऊंगा कि Mutual fund क्या होता है, बिल्कुल सरल भाषा में। यदि आप स्टॉक मार्केट में बिगनर हैं, शेयर मार्केट में नए एंट्री किए हैं तो, और Mutual fund में यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके इस सवालों का जवाब मैं आज देने वाला हूं। आप बेहतरीन ढंग से समझ जाएंगे, बिल्कुल आसान तरीका से मैं आपको समझाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा, आपके काफ़ी काम की यह चीज़ है। तो आज का मेरा टॉपिक है कि Mutual fund क्या है। Mutual fund, Mutual fund का आप सबसे पहले जान लीजिए कि अर्थ क्या होता है। तो म्यूचुअल का मतलब होता है कॉमन और फंड तो फंड ही होता है। तो Mutual fund का अर्थ हो गया कॉमन फंड। आपने इस चीज को समझ लिया। अब Mutual fund होता क्या है, इस चीज को आसानी से आप <clears throat> समझ लीजिए। तो ये जो है एक पैसे की पोटली है, ये पैसे की पोटली है और इसमें एक दो तीन इस तरह करके सौ लोग, यानी इस पैसे की पोटली में यानी एक दो तीन सौ लोग, यानी सौ लोग, हजार लोग, लाखों लोग इसमें पैसा डालते हैं। यानी इसको कहते हैं ए यू एम, इसको बोलते हैं ए यू एम। इसका मतलब हुआ asset under management, A M A U M, asset man under management. इसको फंड साइज भी बोला जाता है। तो अब आप समझ लीजिए कि इसमें जो है एक दो तीन करके हजारों लाखों लोगों ने ए एम यू यानी इस पोटली को भर दिया। अब आप समझिए कि इसमें जो पैसा यानी फंड साइज जिसको कह लीजिए, ए यू एम कह लीजिए, तो यहाँ जो लोगों ने, हम और आप जैसे लोगों ने, यानी इन सभी लोगों ने जो यहाँ पैसा रखा, अब इस पैसा को निकाल कर, इस पैसा को निकाल कर और डिफरेंट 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 कंपनियों में इन्वेस्ट कर दिया गया। अब इसको कौन करता है? मान लीजिए कि हम आप जैसे लोगों ने तो यहाँ पैसा इन्वेस्ट कर दिया, लेकिन ये कौन करता है? तो इसको मैनेज करने के लिए, इसको मैनेज करने के लिए फंड, फंड मैनेजर होते हैं। फंड मैनेजर यानी कि सभी किसी भी Mutual fund में फंड मैनेजर होते ही हैं, वही जो है आपके और हमारे पैसे को मैनेज करते हैं। यानी फंड मैनेजर जो होते हैं उन्हें Mutual fund के बारे में काफ़ी जानकारी होती है, उनकी एजुकेशन जो है stock market, share market, mutual fund से रिलेटेड ही होती है। उसके साथ साथ उन्हें कई सालों का एक्सपीरियंस होता है, हर सारे कंपनियों के बारे में वह काफ़ी नॉलेज रखते हैं, कौन सा कंपनी कितना परफॉर्मेंस किया, कितना रिटर्निंग कितना दिनों में निकाल कर दिया, इन सारी जानकारियाँ फंड मैनेजर के पास उपलब्ध होती है। तो ये फंड मैनेजर जो हैं इन सभी डिफरेंट डिफरेंट कंपनियों में उनके अनुसार जो कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस करती है उस कंपनियों के शेयर में जो है उन्होंने इन्वेस्ट कर दिया। आप समझ गए। यहाँ जो है ए एम यू यानी फंड साइज को हम लोगों ने, हम और आपने sip या वन टाइम के माध्यम से भर दिया, लेकिन फिर उस ए एम यू को फंड मैनेजर जो है डिफरेंट डिफरेंट कंपनियों में जो है इन्वेस्टमेंट कर दिए। फंड मैनेजर जो होता है वही एक्सपेंस रेशियो आपसे लेते हैं और इस फंड का मैनेज करते हैं। इसमें पैसा लगाने का मतलब हुआ कि हम और आपको कोई रिस्क लेने की आवश्यकता नहीं है। हम आंख मूंद के sip शुरू कर दिए या लॉन्ग लमसम में इन्वेस्टमेंट करके और भूल गए। अब फंड मैनेजर का काम हुआ कि हमारे और आपके पैसे को कैसे मैनेज करे, कहाँ लगाए कि अच्छा खासा रिटर्निंग निकाल कर दे। तो फंड मैनेजर जो होते हैं अलग-अलग तरह की कंपनियों में पैसा लगाते हैं और वहीं से रिटर्निंग निकाल कर हम लोगों को देते हैं। तो आप काफ़ी बारीकी से समझ गए होंगे कि Mutual fund kya hota hai। तो दोस्तों, यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए और कमेंट करके जो पूछना चाह रहे हैं पूछ सकते हैं। मैं आपके सवालों का जवाब जरूर दूंगा और मिलेंगे फिर अगले टॉपिक पर। लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो यदि थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। मिलेंगे फिर अगले टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।